आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, question है हमारे पास, the locus of the points of intersection of two normals drawn at the parabola y square is equals to 4x जो parabola दिया है are perpendicular to each other is, ठीक है। तो ये लोकस हम लोग को ऑलरेडी हिंट तो ऑप्शन से लग रहा है कि इसका लोकस parabola ही आएगा, तो देखते हैं लोकस क्या आता है। और अगर आप सॉल्व करके अगर parabola के अलावा आपको कुछ और कर्व आ रहा है तो फिर आपने गलत सॉल्व किया होगा। तो ये हिंट तो यहीं से ही मिल रहा है कि हम लोग का लोकस parabola ही होगा। तो देखिए सॉल्व करते हैं। हम लोग के पास दिया गया है parabola y square is equals to four x, है ना, points of intersection of two normals drawn at the parabola, ठीक है। कोई भी एक, अब अगर ये मैं एक जनरल पॉइंट लेता हूँ A T square comma two A T, ठीक है। इस जनरल पॉइंट पे अगर मुझे नॉर्मल की इक्वेशन चाहिए तो y plus t x is equals to two a t plus a t cube, ये होता है ना, या फिर आपने ऐसे याद रखा होगा y equal to minus t x plus two a t plus a t cube, ठीक है। तो ये हमारा नॉर्मल इक्वेशन है। अब देखिए हम लोग को क्या करना है, इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का लोकस निकालना है ना। तो लेट ये दोनों इंटरसेक्ट, दो इसके जो नॉर्मल है वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं अगर अल्फा बीटा पे, ठीक है। ये है पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ठीक है, ये हमारा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। तो अभी जब ये यहाँ पे लाई करेगा, देखिए यहाँ पे, अभी ये एक्चुअली क्या है, अगर आप इसको ऐसे लिखें पहले a t cube plus two a t minus t x plus y is equals to zero, है ना। अब इसमें मैं अल्फा बीटा पुट कर, वो पुट करने से पहले यहाँ पे ना टी कॉमन ले लेते हैं, a t cube plus two a minus x times यहाँ पे आ जाएगा टी। अच्छा यहाँ पे ना ये जब इस साइड लेके आएंगे तो minus t x minus y हो जाएगा ना, तो यहाँ पे भी एक माइन, यहाँ पे माइनस है, तो यहाँ पे again minus y is equals to zero हो जाएगा। इसको मैं अच्छे से लिख देता हूँ, यहाँ पे माइनस वाई है, ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस वाई, ठीक। अभी यहाँ पे इस पॉइंट, ये वाला अल्फा बीटा अब इसमें पुट करके देखते हैं, देखो क्या आएगा, ए इंटू यहाँ पे हमारे पास पॉइंट है ये a t cube plus two a minus x की जगह मैं रख रहा हूँ अल्फा, ठीक है, टी माइनस वाई की जगह बीटा रख रहा हूँ, इज इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। अब ये क्यूबिक इक्वेशन है टी में, तो इसके रूट्स होंगे, लेट से वो roots T one T two और टी थ्री हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अगर T one T two T three तीन, तीन रूट्स आते हैं, हम लोग ये वाले तीन रूट्स वापस जाके अगर यहाँ पे पुट करते हैं तो हम लोग के पास तीन पॉइंट्स आएंगे। तो ये जो नॉर्मल इक्वेशन था बेसिकली ऐसे तीन पॉइंट्स के लिए हो जाएगी, ठीक है, यहाँ से भी। तो इस, इसके जो तीन रूट्स आएँगे T one T two T three तो अभी देखिए यहाँ से ये एक ये चीज़ हो गई हमारे पास तीन रूट्स वाली। अब यहाँ पे देखिए, इस नॉर्मल का स्लोप क्या है? जब इसको आप इधर ले जाएँगे minus T x y equal to minus T x तो स्लोप ऑफ़ नॉर्मल क्या हो जाएगा? माइनस टी आ जाएगा ना। तो अब यहाँ पे T one T two T three अगर रूट्स हैं तो उसके, उसका स्लोप क्या होगा? Minus T one minus T two and minus T three है ना? तो स्लोप ऑफ़ normals ठीक है, हमारे पास हो जाएगा minus T one minus T two and minus T three ठीक है। अब हम लोग को क्वेश्चन में क्या बोला, देखो टू normals वाली बात कर रहा था ना तो यहाँ पे टू normals हम लोग के पास perpendicular है तो लेट से वो वो टी वन और टी टू के रूट्स जो आ रहे हैं उन दोनों के करस्पॉन्डिंग जो आ रहे हैं वो perpendicular है, तो उनके स्लोप क्या minus T one and minus T two, तो ये प्रोडक्ट ऑफ स्लोप है, ये क्या आना चाहिए, माइनस वन आना चाहिए क्योंकि perpendicular है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टी वन टी टू, ये यहाँ पे प्लस हो जाएगा ना, is equals to minus one, एक एक कंडीशन हमारे पास ये आ गई। अब यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या आ जाएगा हमारे पास, T one T two T three क्या आ जाएगा, माइनस प्लस माइनस अगेन, ठीक है, तो माइनस मतलब यहाँ पे प्लस बीटा बाय ए हो जाएगा, है ना, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स यहाँ पे प्लस बीटा बाय ए हो जाएगा। और टी वन टी टू की वैल्यू माइनस वन थी हमारे पास, तो उसको यूज करते हो minus T three is equals to beta by A, that implies T three is equals to minus beta by A आ गया हमारे पास, है ना। अब ये टी थ्री भी तो इस क्यूबिक इक्वेशन का रूट, तो ये वाला रूट हम लोग ये यहाँ पे वापस से पुट कर सकते हैं ना ये वाले क्यूबिक में। तो देखिए हमारे पास अभी क्या आएगा, आ, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। अभी T three is equals to minus beta by A, तो A into minus beta by A whole cube, इसकी इस क्यूबिक में मैं पुट कर रहा हूँ ना, इसके रूट्स हैं वो, plus two A minus alpha times T की जगह रखा मैंने माइनस बीटा बाय ए, ठीक है, minus beta is equals to zero आ गया हमारे पास यहाँ पे। तो अभी देखिए यहाँ पे क्या होगा, A times minus beta whole cube है ना, तो यहाँ पे माइनस बीटा माइनस बाहर लिख देता हूँ मैं, है ना, minus A beta cube by A cube, ठीक है, माइनस बीटा बाय ए बाहर लिखा, तो यहाँ पे टू ए माइनस अल्फा हो जाएगा, again minus beta is equals to zero. तो यहाँ पे मैं तीनों जगह से माइनस हटा के मैं यहाँ पे तीनों जगह प्लस लिख सकता हूँ, ठीक है, और एक बीटा हमारा जो है हर जगह है, तो मैं एक बीटा भी कैंसिल आउट कर सकता हूँ यहाँ से, एंड यहाँ पे ए इससे कैंसिल होके ए स्क्वायर हो जाएगा। अभी देखिए बचे हुए टर्म्स हम लोग लिख लेते हैं, बीटा स्क्वायर बाय यहाँ पे आ जाएगा A square plus two A minus alpha by A है ना, तो ए ऐसे स्प्लिट कर रहा हूँ मैं, two A by A minus alpha by A plus one is equals to zero. तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास Beta square by a square plus two a by मतलब यहाँ पे टू हो गया ना, minus alpha by a is equals to one, alpha by plus one is equals to zero. ये है हमारे पास, इसको मैं क्लियरली वापस से लिख देता हूँ। यहाँ पे आया ये plus one is equals to zero. अभी मैं सारे टर्म्स को एक साइड कॉमन लेके देके लिखते हैं, beta square by a square, ठीक है, ये माइनस अल्फा बाई ए को उधर ले गए, is equals to alpha by a, और यहाँ पे प्लस थ्री था ना, इसको माइनस इधर लिख दिया, माइनस थ्री आ गया, इज इक्वल्स मतलब हाँ ये आ गया हमारे पास। अब इससे क्या आ जाएगा, देखिए ये यहाँ पे मैं अगर एलसीएम ले लेता हूँ तो beta square by a square is equals to alpha minus three a by a, है ना, एक ए यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे एक ए बचा, तो यहाँ से क्या आ गया हमारे पास फिर, ये ए मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करके लिख सकता हूँ, तो देखो beta square is equals to a times alpha minus three a आ गया, है ना, और ये है तो हमारे पास लोकस क्या हो जाएगा, अल्फा बीटा की जगह एक्स वाई रख दो तो वाई स्क्वायर, ऐसे ही लिखते हैं ना हम लोग लोकस हमेशा, अल्फा बीटा जो भी हम लोग पॉइंट एज्यूम करते हैं जनरल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन या फिर जो भी जिस पॉइंट के लिए लोकस निकालना है, फाइनल उस एक्सप्रेशन में एक्स वाई की जगह मतलब अल्फा बीटा की जगह एक्स वाई रख दिया, तो y square is equals to a times alpha की जगह एक्स माइनस थ्री ए, ठीक है, तो ये हमारा point of intersection alpha beta जो है उसका लोकस आ गया। ऑप्शन हम लोग चेक करते हैं, y square equal to a into x minus three आया ना, तो ये हमारा ऑप्शन है a into x minus three, option three हमारा ट्रू हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।